हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Greatest Eternal God का एपिसोड नंबर 179। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। आज के हमारे एपिसोड की स्टार्टिंग होती है, हमें lowest level sour burning barrier का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे सुप्रीम एल्डर जियो और खड़े होते हैं। जहाँ जियो सुप्रीम एल्डर से कह रहे थे कि क्या कोई रास्ता है लोएस्ट लेवल बैरियर को ओपन करने का। ये सुन के सुप्रीम एल्डर कहते हैं लोएस्ट लेवल बैरियर को ओपन करना कोई मजाक नहीं है, उसे सिर्फ एम्परर ही ओपन कर सकते हैं, और अगर टियानमिंग ने उसे ओपन कर लिया तो उसे खुद का रास्ता खुद ही ढूंढना होगा। ये सुन के येनफेई पीछे से रहता है, हाँ ये तो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा, उसने मेरी बेटी को मारा है, वो अंदर ही मारा जाए तो काफी बेहतर रहेगा। ये सुन के जियो काफी ज्यादा गुस्सा आता है, वो अपने मन में सोचते हैं इसको कैसे समझाऊं इस बेवकूफ को कि हमने कुछ नहीं किया, ये तो कुछ समझने को तैयार ही नहीं है। वहाँ ये सब बात चली रही होती है कि पीछे से एक बंदा आता है और उन दोनों से कहता है तुम दोनों को बहस करने की जरूरत नहीं है, हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और हमने बाइली को ढूंढ लिया है, जल्दी सारी सच्चाई सबके सामने आ जाएगी। ये बात जिसने कही होती है हमें उसे दिखाया जाता है और उसके बारे में बताया जाता है। ये इंसान थंडर क्विलिन क्लैन का मजेस्टी होता है और इसका नाम ली जियांग होता है। आगे ली जियांग येनफेई से कहता है जहाँ तक मेरी इन्वेस्टिगेशन हुई है उस हिसाब से यहाँ कुछ तो गलत चल रहा है, किसी ने कोई साजिश की है ली टियानमिंग के खिलाफ।
और
तुम दोनों कितने बड़े बेवकूफ हो, तुम भले नेको के फादर और ग्रैंड फादर हो, लेकिन तुमने बिना किसी सच्चाई का पता लगाए एकदम सेमलेस जैसे अपने जूनियर पे अटैक कर दिया यहाँ पे आके। ली जियांग ये सब कह ही रहा होता है कि तभी उसे ऊपर से आवाज आती है, क्या यह बात सच है, जो तुमने कहा वो सच है। अचानक किसी की आवाज आने से ली जियांग काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। वो अपने मन में सोचता है ये किसकी आवाज थी। वहाँ पे जितने भी खड़े लोग होते हैं वो काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। वो जल्दी से ऊपर घूम के देखते हैं तो उन्हें दिखाई देता है कि तीन लोग ऊपर से बैरियर ओपन करके नीचे आ रहे हैं। हमें दिखाया जाता है वो कोई और नहीं टेन डायरेक्शन पैलेस के लोग होते हैं जो काफी ज्यादा गुस्से में होते हैं। ये बात सुन के वो तीनों लोग जैसे ही नीचे आते हैं, जियो उस व्हाइट हेयर वाले बंदे के पास जाते हुए कहती है फादर मेरी बात सुनी, मैं आपको सब कुछ बताती हूँ यहाँ पे जो भी हुआ। आगे जियो अपने फादर को सब कुछ बताती है जो जो शुरू से यहाँ पे हुआ है। पूरी बात सुनने के बाद तो तीनों लोग काफी हैरान होते हैं। वो तीनों ही एक साथ कहते हैं क्या ली टियानमिंग बैरियर को ओपन कर सकता है। आगे वो व्हाइट हेयर वाला बंदा अपने बाजू खड़ी लड़की से कहता है क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है ली मुयांग भी इसको ओपन करने में कैपेबल हो। ये सुन के वो लड़की कहती है मैंने कभी नहीं सुना कि ली मुयांग यहाँ पे आया हुआ हो। और हमें उस लड़की के बारे में बताया जाता है लॉर्ड होती है स्काई पैलेस की। आगे हमें जियो को दिखाया जाता है जो अपने फादर से कहती है फादर उन्होंने जानबूझ के ली टियानमिंग को मारने की कोशिश की और उसे बैरियर के अंदर भागने में मजबूर कर दिया। ये सुन के सुप्रीम एल्डर कहता है हमें ली टियानमिंग को मार के क्या मिलेगा, हमें अभी तक ली मुयांग नहीं मिला है तो हम अपने चारे को ही क्यों मारेंगे। वहाँ पे ये सब बात चल रही थी, कोई बंदा कहता है योर मेजेस्टी हमने असली कल्प्रिट को ढूंढ लिया है। ये सुन के तो वहाँ पे सबसे बड़ा झटका येनफेई को लगता है। वो काफी ज्यादा घबरा जाता है। वो कहता है असली कल्प्रिट, आखिर का असली कल्प्रिट कौन था अगर ली टियानमिंग नहीं था तो। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है वो सारे लोग वहाँ पे जाते हैं जहाँ से उनको ये आवाज आई होती है। हमें दिखाया था वहाँ पे निंग और उस दूसरे बंदे को वहाँ पे पकड़ के रखा गया होता है। निंग को वहाँ पे देख के उन तीनों सुप्रीम एल्डर में से एक सुप्रीम एल्डर कहता है निंग वुसेंग क्या तुम हो इसके पीछे।
आगे उसके बाजू में खड़ा सुप्रीम एल्डर कहता है, क्या इन सबके पीछे तुम्हारी ग्रेट ग्रैंड डॉटर थी? आगे हमें येनफे को दिखाया जाता है, जो निंग को वहाँ पर देख के कहता है, क्या ऐसा कैसे हो सकता है? आगे उसके पीछे खड़ा एल्डर कहता है, क्या सबूत है कि निंग ने ये सारी चीजें की हैं? ये सुन के एक बंदा एक चेन को लेके आता है। उस चेन को देख के वो सुप्रीम एल्डर काफी हैरान हो जाता है। वो कहता है, इलेक्ट्रिक डीमन चेन। आप सबको ये चेन तो याद ही होगा, निंग ने इसी चेन से नेको को जकड़ के मारा था। आगे हमें उस ग्रीन कपड़े वाले बंदे को दिखाया जाता है, जो निंग से कहता है, ये सब तुम्हारी गलती है, मैंने कहा था कि उस चेन को फेंक दो तुम, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं सुनी, तुमने उस चेन को नहीं फेंका और तुमने उस चेन को अपने पास ही रख लिया। अब देखो तुम्हारी वजह से क्या हो रहा है। ये सुन के निंग उस बंदे से कहती है, तुम अपना मुंह बंद रखो। सुन के वो बंदा और भी ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। आगे वो सुप्रीम एल्डर से कहता है, सुप्रीम एल्डर इससे मेरा कोई लेना देना नहीं, इसने मुझे मजबूर किया वो करने पे, मेरा नेको के मर्डर से कोई लेना देना नहीं है, इसी ने नेको को मारा था, मैंने उसे कुछ नहीं किया था, मेरा बस काम था ड्रैगन स्केल को इसके पास लेके आना। इसके फादर ने ली मुयांग के कारण अपने आप को फांसी लगा लिया था और अपने आप को मार डाला था, इसके कारण ये ली टियानमिंग को मारना चाहती थी इतनी ज्यादा गिरी हुई हरकत करने के बाद। ये सुन के निंग उस बंदे को एकदम डरावनी आवाज में कहती तुम कितने ज्यादा गिरे हुए, तुम सारे इल्जाम मुझ पे मरने की कोशिश कर रहे हो, क्या तुम वो नहीं हो जिसने नेको के कंपेन बीस को अपने हाथों से ही मारा था और उसकी बॉडी पे वो सारे निशान बनाए थे। ये सुन के वो बंदा काफी ज्यादा घबरा जाता है, वो डरते डरते कहता है तुम तुमने मुझे फोर्स किया था वो सब करने के लिए, मैं नहीं करना चाहता था वो सब। निंग और उस बंदे की ये सब सारी बातें सुन के यनफई को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो कहता है निंग वुसेंग तुम इतनी ज्यादा क्रूअल कैसे हो सकती हो इस उम्र में, नेको ने तुम्हारे साथ कभी कुछ गलत नहीं किया, फिर तुमने उसके साथ ऐसा क्यों किया, उसे इतनी बेरहमी से कैसे मार दिया, तुम तो जानवर से भी गिरी हुई हो। ये सारी बातें सुन के भी निंग को कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो कहती है ये सारी गलती मेरी नहीं है, नेको को अपना बलिदान देना पड़ा ली टियानमिंग की वजह से, ये सारी गलती ली टियानमिंग की है। ये सुन के यनफई और भड़क जाता है। वो निंग से कहता है निंग तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यनफई इतना कहता है कि तभी हमें दिखाया जाता है सुप्रीम एल्डर निंग के पास पहुंच जाता है और उसको एक झापड़ लगाते हुए कहते हैं तुम बीच कहीं की। ये देख के तो यनफई भी काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। आगे सुप्रीम एल्डर निंग को पकड़ते हैं और उसे वहां से लेके जाने लगते हैं और सबसे कहते हैं मैं इसे पहले यहाँ से लेके जाता हूँ। हमें साफ साफ दिख रहा है कि सुप्रीम एल्डर निंग को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। सुप्रीम एल्डर को निंग को वहां से ले जाते हुए देख के यनफई सुप्रीम एल्डर को रोकने की कोशिश करता है। वो सुप्रीम एल्डर से कहता है योर मेजेस्टी आप इसे यहाँ से लेके कैसे जा सकते हैं, उसने जो क्राइम किया है उसे उसकी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन ली जियांग उसे रोक लेता है, उसे शांत करते हुए कहता है शांत हो जाओ, हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे, इस लड़की के साथ आगे क्या करना है हम टेन डायरेक्शन पैलेस के यहाँ से चले जाने के बाद इसके बारे में बात करेंगे। ये सुन के यनफई कहती है लेकिन मेरी बेटी ने उसका फादर उसको रोक लेते हुए कहते इस सब का कोई मतलब नहीं, आप शांत हो जाओ, हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे। इसी के साथ हमारा सीन चेंज होता है, हमें सोल बर्निंग बैरियर के बॉटम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे ली टियानमिंग के सामने वही एक अजीब सा आदमी खड़ा हो गया होता है। उस अजीब सी चीज को देख के टियानमिंग काफी हैरान होता है। वो कह रहा होता है आखिरकार ये क्या चीज है। टियानमिंग के इतना कहने के साथ ही हमें उसी अजीब सी चीज को दिखाया जाता है जो थोड़ा बहुत इंसान की तरह लग रहा होता है और वो काफी ज्यादा खतरनाक होता है, उसके अंदर से काफी ज्यादा किलिंग इंटेंट निकल रही होती है। आगे वो अजीब सी चीज ली टियानमिंग को देख के काफी ज्यादा तेजी से चिल्लाने लगता है और जैसे जैसे वो चिल्ला रहा होता है उसकी काफी ज्यादा पावर रिलीज हो रही होती है और उसके अंदर से काफी ज्यादा किलिंग इंटेंट निकल रहा होता है। फिर वो जल्दी से अपनी जगह से मूव करता है और बड़ी तेजी से टियानमिंग की तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है और हमें उसके पीछे उसकी किलिंग इंटेंट को दिखाई जाती है। सच में काफी ज्यादा भयानक और पावरफुल होता है।
उस चीज को अपने ऊपर ऐसे अटैक करते हुए देख के टियानमिंग काफी ज्यादा घबरा जाता है। वो कहता है ये सच में काफी ज्यादा तेज है और इसके पीछे इसकी किलिंग इंटेंट ये तो और भी ज्यादा खतरनाक है। इसकी किलिंग इंटेंट मुझे ऐसा रियलाइज करा रही है कि अगर मैंने इसके हमले को डॉज नहीं किया तो मैं यहीं पे मारा जाऊंगा। आगे वो अजीब सी चीज यानमिंग पास जल्दी ही पहुंच जाती है और वो अपने दोनों ही डैगर से टियानमिंग के ऊपर एक क्रॉस स्लैश मारती है, लेकिन टियानमिंग उससे कूद के डॉज कर लेता है। डॉज करने के बाद उसके अटैक को देखते हुए अपने मन में सोच रहा था इसने जैसे मेरे ऊपर अटैक किया इसने मल्टीपल इल्यूजन क्रिएट कर लिया। इस बंदे का जो इल्यूजन है वो निंग के फ्लावर वाले इल्यूजन से काफी ज्यादा पावरफुल है। मैं तो इस बंदे का इल्यूजन निंग के इल्यूजन से कंपेयर भी नहीं कर सकता हूँ, इतना ज्यादा पावरफुल है इस बंदे का इल्यूजन। टियानमिंग ये सब सोच ही रहा होता है कि तभी हमें दिखाया जाता है वो अजीब सी चीज फिर से टियानमिंग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है। उस बंदे को अपने ऊपर फिर से अटैक करते हुए देख के टियानमिंग अपने मन में सोचता है मुझे जल्दी से कुछ करना होगा, मुझे इसके अटैक को डॉज करना होगा। यही कहने के साथ टियानमिंग जल्दी से अपने पास से ग्रैंड ओरिएंट स्वॉर्ड बाहर निकाल लेता है और निकालने के बाद जल्दी से ग्रैंड ओरिएंट स्वॉर्ड को दीवार में मार देता है, क्योंकि वो नीचे की तरफ गिर रहा होता है तो वो अपनी स्पीड कम करना चाह रहा होता है। और टियानमिंग का ये तरीका काम भी आ जाता है, वो बंदा फिर से अपने अटैक को चूक जाता है, वो टियानमिंग पे सही से अपना अटैक नहीं कर पाता है। वो बंदा जैसे अपने अटैक को चूकता है वो नीचे की तरफ खाई में गिरने लगता है। वो देख के टियानमिंग उसे हंसते हुए कहता है अब तुम यहाँ से दफा हो जाओ, तुम मॉन्स्टर कहीं के। टियानमिंग इतना कहते हैं कि तभी हमें दिखाया जाता है वो मॉन्स्टर टियानमिंग की तरह ही अपने दोनों ही डैगर को दीवार में धंसाता है और अपने आप को नीचे गिरने से बचा लेता है। ये देख के तो टियानमिंग की सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है। वो कहता है व्हाट द फक, क्या इसके पास भी दिमाग है? टियानमिंग उसे देख के हैरान हो ही रहा होता है कि तभी हमें दिखाया जाता है वो मॉन्स्टर दीवार पे ही दौड़ते दौड़ते टियानमिंग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। ये देख के टियानमिंग घबरा जाता है। वो कहता है हे तुम मॉन्स्टर कहीं के, तुम मुझसे दूर रहना, तुम मेरे पास मत आना। लेकिन वो चीज टियानमिंग की बात कहाँ सुनने वाली थी, वो टियानमिंग के पहुंच के अपने डैगर से टियानमिंग के ऊपर अटैक कर देता है। ये देख के टियानमिंग काफी ज्यादा घबरा जाता है। वो कहता है मुझे जल्दी से मूव करना होगा वरना मैंने एक सेकंड भी लेट की तो मैं यहाँ पे मेरा गला कट सकता है। यही कहने के साथ टियानमिंग जल्दी से अपनी ग्रैंड ओरियन स्वॉर्ड को दीवार में से बाहर निकाल लेता है। अपनी तलवार को बाहर निकालने में जल्दी से उस मॉन्स्टर के अटैक को अपने तलवार से ब्लॉक करता है। टियानमिंग उस बंदे के अटैक को ब्लॉक तो कर लेता है, उस बंदे का प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि टियानमिंग को नीचे की तरफ धकेल देता है, जिसके कारण टियानमिंग और वो मॉन्स्टर काफी तेजी से नीचे की तरफ गिरने लगते हैं। और इसी के साथ आज का हमारा ये एपिसोड खत्म होता है। वीडियो पसंद लाइक कर दीजिए, नहीं आया फिर भी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching, bye.